23 और 24 अगस्त का दिन मकर राशि के लोगों के लिए कैसा होने वाला है। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे 23 अगस्त और 24 अगस्त के मकर राशिफल के बारे में कि ये दो दिन आपके लिए कैसे होंगे, इन दो दिनों में ग्रहों की स्थिति क्या होगी, इन दो दिनों में नक्षत्र क्या होंगे, कौन सा ग्रह राशि बदलेगा, क्या योग बनेंगे और इन सभी का जो प्रभाव है वो आपकी दिनचर्या को कैसे प्रभावित करेगा। आपके जीवन से जुड़े हर एक क्षेत्र के बारे में यहाँ बात करेंगे, फिर वो आपका निजी जीवन हो, आपका कार्यक्षेत्र हो, आपकी शिक्षा हो, आपका प्रेम, पारिवारिक जीवन, हर एक चीज़ के बारे में। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो ये जो 23 अगस्त है ये बुधवार का तो दिन है और शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि है। इस दिन विशाखा नक्षत्र रहेगा जिसके स्वामी होते हैं इंद्रदेव और ब्रह्म नाम का इस दिन योग बनेगा। चंद्रमा तुला राशि में है, लेकिन इसी दिन चंद्रमा का राशि परिवर्तन हो जाएगा और चंद्रमा आ जाएंगे वृश्चिक राशि में। सूर्य है सिंह राशि मघा नक्षत्र में। रवि योग भी इस दिन बनेगा और अभिजीत मुहूर्त कोई नहीं होगा। अब 24 अगस्त की बात करें तो 24 अगस्त गुरुवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की अनुराधा नक्षत्र है और इंद्र नाम का योग बनेगा। साथ ही सर्वार्थ सिद्धि योग भी बनेगा जो बहुत ही शुभ योग माना जाता है। रवि योग भी रहेगा, गजकेसरी योग भी बनेगा। चंद्रमा है वृषभ राशि में, सूर्य है सिंह राशि मघा नक्षत्र में और इस दिन एक और ग्रह का राशि परिवर्तन है जो कि बुध देव हैं। इस दिन बुध देव जो सिंह राशि में विराजमान हैं, बुधादित्य राजयोग बना रहे हैं, वो वक्री हो जाएंगे। वक्री यानी कि उल्टी चाल चलना प्रतीत होते हुए वो दिखाई देंगे। इसके इसके ऊपर मैं पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ कि वक्री बुध जो है उनका प्रभाव आपके जीवन पर कैसा होगा। तो चलिए, ये हो गई हमारी ग्रहों की स्थितियां। अब इन्हीं के आधार पर जानते हैं कि ये कैसा परिवर्तन आपके लिए लेकर आए हैं। पहले बात करेंगे हम 23 अगस्त के बारे में। 23 अगस्त का दिन स्वास्थ्य के लिए अच्छा दिन है। स्वास्थ्य संबंधी ऐसी कोई दिक्कत नहीं दिखाई दे रही है और इस दिन आपका कोई पुराने दोस्त से मुलाकात होगी जिससे मिलकर आप बेहद प्रसन्न हो जाएंगे, बेहद खुशी का अनुभव कर पाएंगे। और भी कई चीज़ें बड़ी पॉजिटिव इस दिन आपके जीवन में दिखाई दे रही हैं, जैसे कि आपको आपका कोई फंसा हुआ पैसा था, रुका हुआ पैसा था, वो आज आपको वापस मिल सकता है, जो आपकी आर्थिक हालातों में सुधार लाएगा। हो सकता है कि आप अपने परिवार के लोगों की सभी बातों से सहमत ना हो, लेकिन आपको उनके तजुर्बे से सीखने की कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। हर रोज़ अपने किसी के प्रेम में पड़ने की आदत को बदलिए अगर ऐसी स्थितियां हैं तो, और अपने जीवन में जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनकी तरफ आपको फोकस करना होगा।
कार्यक्षेत्र के नज़रिए से आज का दिन आपके लिए काबिले तारीफ है। धन संपत्ति के मामले में बहुत ही शुभ, बहुत ही अच्छा दिन आज आपके लिए रहेगा। व्यवसाय करने वाले लोगों के लिए भी आज का दिन अच्छा है और आप इसका भरपूर फायदा उठा सकते हैं। अगर आप आज खरीदारी पर जाएं तो आज आपकी ज़रूरत से ज़्यादा जेब भी ढीली हो सकती है, तो थोड़ा सा तो आपको यहाँ ध्यान रखना होगा। आज सुबह से ही आपके लिए स्थितियाँ जो हैं बहुत ही फेवरेबल रहेंगी और साथ ही जो वैवाहिक जीवन है उसमें भी स्थितियाँ अच्छी रहने वाली हैं। जीवन साथी की तरफ से आपके लिए स्थितियाँ शुभ बन रही हैं। अब देखिए, चंद्रमा इस दिन तुला राशि में सुबह को हैं, शाम को वृश्चिक राशि में आ जाएंगे। तो एक तो ये क्या करते हैं, चंद्रमा की जो स्थिति है वो आपको आराम महसूस कराएगी, आप गुस्सा थोड़ा कम कर पाएंगे और किसी ऐसी चीज़ में शामिल होने से आप इनकार ना करें जहां आपको कुछ सीखने को मिल रहा हो। अगर किसी चीज़ की अपॉर्चुनिटी मिलती है तो ज़रूर आपको उससे जुड़ना चाहिए। पीले रंग के जो वस्त्र हैं वो आज आपके लिए बहुत भाग्यशाली रहेंगे, यानी पीला रंग आज आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। शाम को पाँच बजे के बाद का समय बहुत ही शुभ दिखाई दे रहा है, इस समय का उपयोग आप कर सकते हैं। आज वो दिन है जब आप कई क्षेत्रों में कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें पा सकते हैं, कुछ महत्वपूर्ण सीख सकते हैं। आप कोशिश करें कि आप अपने जो पेंडिंग पड़े काम हैं उनको भी पूरा कर लें, और क्योंकि जब सभी काम आपके अनुसार पूरे हो जाएंगे तो उसका लाभ भी आप उठा पाएंगे। और योग भी अच्छे बने हुए हैं। आज के दिन इंद्र योग, इंद्र का तो वो है नक्षत्र है और ब्रह्म योग बना हुआ है, तो चीज़ें जो है आपके लिए फेवरेबल होने वाली हैं। जिन चीज़ों पर भी आप फोकस करेंगे, ध्यान देंगे। आमतौर पर तो ये बहुत अच्छा दिन है, कोई समस्या खड़ी नहीं होगी और इनकम के साधन भी आपके लिए सुदृढ़ रहेंगे, स्थिर रहेंगे। लेकिन होता क्या है कि कई बार ना ऐसी लापरवाही हो जाती है जिसे हम बहुत लाइटली ले लेते हैं और वो लापरवाही आपके लिए बड़े नुकसान का कारण बन जाती है। तो अपनी लापरवाही के कारण किसी भी अवसर को हाथ से ना जाने दे, बस इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर आपके पास पैसा आया है, पैसा मिला है, कैश में मिला है तो उसको बैंक में जमा करा दें, वरना ये आपका उधारी में भी जा सकता है। तो इसकी तरफ आप फोकस ज़रूर करके चलें, क्योंकि जब आप अच्छे से चीज़ों को मैनेज करेंगे और कल के लिए आप नींव आज रखेंगे तभी जाकर चीज़ें जो हैं वो बेहतर होती हुई आपको दिखाई देंगी। वाणी में मधुरता रहेगी, धैर्यशीलता बनी रहेगी, नौकरी में कुछ परिवर्तन भी होते हुए दिख रहे हैं। और माता, देखिए आपका स्वास्थ्य अच्छा है लेकिन माता का स्वास्थ्य थोड़ा प्रभावित हो सकता है, तो उनके स्वास्थ्य का ध्यान रखें और शिक्षा में स्थितियां जो है वो अच्छी रहेंगी। चलिए अब बात करते हैं हम 24 अगस्त के बारे में, जो कि सर्वार्थ सिद्धि योग के साथ शुरू होने वाला है। चंद्रमा की स्थिति भी वृश्चिक राशि में है, यानी आपके तो ये ग्यारहवें भाव में चंद्रमा उपस्थित हैं। ग्यारहवें भाव के चंद्रमा शुभ कहे जाते हैं।
तो ये दिन आपके लिए ऐसा होगा कि लाभ की प्राप्ति के दोनों दिन ही लाभ प्राप्ति के लिए अच्छे हैं। आप अपने जो अपने लक्ष्यों को निर्धारित किया है उनको आप प्राप्त कर पाएंगे, एक अच्छी रूपरेखा बनाएंगे, अपने चीज़ों में कुछ सुधारना चाहेंगे, कुछ बदलाव लाना चाहेंगे। आपने जिन चीज़ों को प्राप्त करने के लिए बहुत निरंतर मेहनत की है उसमें आपको जल्दी सफलता भी देखने को मिलेगी और इस समय कोई शुभ समाचार भी आपको मिल सकता है, तो उसके लिए भी तैयार रहें। कई बार होता है जहां हमने सोचा नहीं होता उस दिन आपको कुछ ऐसी खबरें सुनने को मिल जाती हैं कि मन जो है वो गदगद हो जाता है। अगर आप एक व्यापारी हैं, आप व्यापार करते हैं, तो आज आपका व्यापार बहुत अच्छे से तरीके से चलेगा। लाभ देखकर खुश हो जाएंगे, आर्थिक स्थिति को देखकर खुश हो जाएंगे और ये आपके लिए खुशी की बात होगी। लेकिन बड़ी बात यह है कि आप तरक्की की ओर जा रहे हैं और आपको एक संतुलन बनाकर रखना है अपने बजट में और अपने खर्चे में। तरक्की कामयाबी जब आपको दिलाएगी, तरक्की आपके लिए तब अच्छे से रहेगी जब आप एक बैलेंस बनाएंगे, खर्चा कम करेंगे और बचत ज़्यादा करेंगे, तब आपको सारी चीज़ें दिखाई देंगी। इसलिए इन चीज़ों की तरफ आपको ध्यान ज़रूर देना होगा। अपने पार्टनर के साथ तालमेल बनाकर चलेंगे। अगर रिश्तों में कुछ दूरियां हैं, कम्युनिकेशन गैप है, तो उससे संबंध खराब हो सकते हैं, तो उस कमी को दूर करने का प्रयास करें। दूसरी तरफ ट्रांसपोर्ट का बिजनेस करने वाले लोगों के लिए आज का दिन बहुत लाभप्रद रहेगा और परिवार, पारिवारिक स्थितियां भी अच्छी दिखाई दे रही हैं। किसी तरह के निर्णय लेने में अगर कोई परेशानी है तो धैर्य का साथ देते हुए इस परेशानी को हल करना है ताकि भविष्य में परिस्थितियां जो हैं वो अच्छी रहें, आगे चलकर किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। तो इसीलिए इन्हीं चीज़ों को देखकर आपको ध्यान रखना है। प्रेम जीवन के मामले में अच्छा है, अगर आप पार्टनर की खोज में हैं, आप वैवाहिक हैं तो महत्वपूर्ण दिन रहेगा। आ, हो सकता है आप जिस तरह से आपने सोच के रखा उस तरह ना हो तो थोड़ी सी ढिलाई आपको करनी पड़ेगी, वरना अगर आप बड़ा ऊंचा अहम रखेंगे तो थोड़ा सा मुश्किल हो सकती है और अपना पसंद का पार्टनर मिलने से का मौका आप खो सकते हैं। तो चीज़ें जो हैं काफ़ी अच्छी रहेंगी। और ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें ताकि ज़्यादा लोगों तक ये पहुँच सके।